दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं एक बहुत ही पुरानी और बेहद रेर अंगीठी ये अंगीठी अंग्रेजों के जमाने की बताई जा रही है जो कि ठोस लोहे से बनी है जैसा कि आप देख सकते हैं इस पे सब तरफ नकाशी करी हुई है ये इतनी भारी है कि इसको खिसका पाना बहुत मुश्किल था अमोमन हमने जो अंगीठियां देखी है उनमें उपर एक ही गोला होता है जिसमें जाली लगी होती है और उस पे कोईले रखे जाते हैं लेकिन ये अंगीठी कुछ खास है प्यूंकि इसमें दो गोले बना हुए हैं सामने की तरफ और एक गोला बना हुआ है पीछे की और इसमें बीच में जो आपको एक पार्ट दिखाई दे रहा है वो बिल्कुल डिटैचिबल है मतलब ये कि अगर ये सांचा बीच में रखा हुआ है तो इन दो गोलों में आप खाने के बरतन रख सकते हैं और उनको गरम कर सकते हैं यानि कि उसमें खाना पकाया जा सकता ह और अगर आप इस पार्ट को अलग कर देते हैं तो इस पे आप सीख कबाब जैसी चीजे या कोई लंबी चीज उसमें डाल करके सेखनी है या बेक करनी है तो वो आप उसमें कर सकते हैं जो पीछे वाला गोला आपको बीच में नजर आ रहा है वो है भाप निकलने के लिए मतलब धूआ निकलने के लिए जब आप उसमें खाना बना रहे हैं इस फ्लैप के पीछे अंग्रेजों के समय का कुछ गुदा हुआ भी है जैसे कुछ प्रतीत हो रहा है जैसे कुछ नाइन, क्वीन, आई, एच ऐसे कुछ लेटर्स गुदा हुए है यहाँ पर अंगीठी में एक खिड़की दिखाई देती है यह खिड़की अंगीठी के ताप को नियंत्रिक करने के लिए है यदि आप अंगीठी में कुछ पका रहे हैं तो इस खिड़की को बंद कर दें जिससे की अंगीठी की सारी गर्मी एक जगा एकठी हो जाएगी और यदि आपको अंगीठी का ताप बाहर की तरफ चाहिए है तो इस खिड़की को खोल लीजिए